हेलो दोस्तों, नाइन्थ क्लास के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज इस वीडियो में आप इस क्वेश्चन को सीखेंगे। हमारे पास क्वेश्चन है गुणनखंड कीजिए और यहाँ पर ये x की घात चार minus three x square plus two, इसका हमें गुणनखंड करना है। देखो कैसे करेंगे। तो जब भी आपके पास इस तरह से क्वेश्चन आता है तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं। देखो हमारे पास क्वेश्चन है कि x power four minus three x square plus two, तो यहाँ पे हम जो x square है इसको ले लेंगे y, तो हम लिखेंगे माना x square is equal to y, और जो x की घात चार है ये क्या हो जाएगा, तो अगर हम y का दोनों साइड वर्ग करेंगे तो ये तो हो जाएगा दो दूने चार और ये हो जाएगा y square, यानी x square अगर y है तो x की घात चार हो जाएगा y square, है ना। तो जब भी आपके पास क्वेश्चन इस तरह से आता है तो हमेशा हम इस तरह से लिख देते हैं, क्वेश्चन थोड़ा आसान हो जाता है गुणनखंड करना। तो ये ध्यान रखना, यहाँ पे चार होना चाहिए, यहाँ पे दो होना चाहिए, तभी आप इस तरह से करेंगे, ओके। तो इसीलिए जो हमारे पास क्वेश्चन है x power four minus three x square plus two, ये अब बदल जाएगा किसमें, x की घात चार है जहाँ पर, वहाँ पे आप वाई स्क्वायर लिख देंगे, और जहाँ पे एक्स स्क्वायर है वहाँ पे y plus two as it is आएगा। और अब हमारे पास क्वेश्चन ऐसे में रिड्यूस हो गया है और जो कि रिलेटिवली थोड़ा आसान है करना। तो यहाँ पे हम मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे और I hope आपको ये पता होगा कि ऐसी परिस्थिति में हम क्या करते हैं, इसके हम ऐसे फैक्टर करते हैं, ऐसे गुणनखंड करते हैं जिसको प्लस करके तीन आए, यानी जिसको ये साइन इंपॉर्टेंट होता है, जिसको प्लस करके यहाँ पर थ्री आए तो वो दो एकम दो, टू इंटू वन, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा y square minus two y minus one y लिखो या केवल y लिख दो प्लस टू। अब इसको आगे करेंगे तो यहाँ पे y common लेंगे, ये हो जाएगा y minus two, यहाँ पे माइनस वन कॉमन लेंगे और ये हो जाएगा y minus two. यहाँ तक सब समझ आ गया। और अब इसके बाद y minus two दोनों में है तो ये हम यहाँ से कॉमन ले लेंगे और अंदर बचेगा y minus one, ठीक है, इतना समझ आ गया। और अब जो है हमने जो शुरू में x square is equal to y लिखा था इसको वापस पुट कर देते हैं, तो यहाँ पर यह हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस टू और यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन। समझ आ गया। देखो एक्स स्क्वायर माइनस टू तो आगे इसका गुणनखंड होगा नहीं, लेकिन इसका आगे गुणनखंड हो सकता है। तो ये हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस टू और यहाँ पर x minus x square minus one हमको हम लिखेंगे x square minus one square, ठीक है। और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस टू और x square minus one square होगा x plus one into x minus one. क्यों? क्योंकि x square minus y square का फॉर्मूला होता है x plus y into x minus y, और ये हमारा आंसर आ चुका है। आप ऐसा करोगे आपको पूरे नंबर मिलेंगे। लेकिन एक और चीज़ आप ध्यान रखो कि यहाँ पे जो है इसके बाद हम इसको एक और तरह से कर सकते थे। एक और तरह से का मतलब ये है कि हमने इसका गुणनखंड नहीं किया है, तो हम इसका भी कर सकते हैं, लेकिन वो उसमें रूट आ जाएगा। देखो कैसे कि एक्स स्क्वायर माइनस जो टू है इसको हम रूट टू का वर्ग ऐसा लिख सकते हैं, और जो यहाँ पर ये दूसरा वाला है ये तो हमने वैसे लिख ही दिया था कि एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर है। और अब ये वाला फॉर्मूला दो, दोनों में लगाएंगे हम, तो इसमें अगर लगाएंगे तो एक बार ही हम प्लस करेंगे और एक बार हम इसको माइनस करेंगे, और अगर ये हम इसमें अप्लाई करेंगे तो ये होगा x plus one x minus one, ये भी इसका गुणनखंड है। तो अगर आप इसको इस तरह से करते हैं तो भी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, इस तरह से करेंगे तो भी पूरे नंबर मिलेंगे, क्योंकि यूजुअली ऐसा होता है कि जब हम गुणनखंड करते हैं तो रूट में ऐसा नहीं लेके आते हैं, लेकिन अगर आप करते भी हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये दोनों ही करेक्ट हैं। ओके, तो I hope आपको ये सोल्यूशन समझ आया होगा। ऐसे ही और क्वेश्चंस के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist चेक करें। Thanks for watching.